नमस्ते दोस्तों, सीआरपीएफ में टेक्निकल और ट्रेड्समैन की वैकेंसी निकली हुई थी, आपको पता है बानवे सौ ज़्यादा पोस्ट पर। आप लोग Comment के माध्यम से हमसे पूछ रहे थे कि सर पहले इसमें फिजिकल होगा कि पहले इसमें एग्जाम होगा। कंफ्यूज आप लोग इसलिए हो रहे थे ना, तो अलग अलग यूट्यूब चैनल पर आपने वीडियो देखा है कि कोई बता रहा है कि भैया पहले एग्जाम है, कोई बता रहा है पहले फिजिकल है। तो संपूर्ण डिटेल्स आपको इसमें बताएंगे कि आपका पहले क्या होने वाला है। फेक न्यूज़ में आपको चक्कर में नहीं पड़ना है। पिछला बार का कटअप भी बताएंगे दोस्तों, ताकि उतना नंबर आपको मिलाना है, इतना नंबर लाइएगा ना ताकि आपको आइडिया ना मिलेगा ना भैया पिछला बार का कटअप कितना गया था अलग अलग ट्रेडों का, तो वो भी आपको बताएंगे। और कैसे आपको तैयारी करनी है, कैसे पढ़ना है, सारा कुछ आपको बताएंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ पोस्ट लिखा गया, उसको हटाते हैं अगला। पहले क्या होगा, फिजिकल होगा कि रिटन एग्जाम होगा, भाई कंफ्यूज मत हो। पहले जब नोटिफिकेशन आया था उसी टाइम सीआरपीएफ ने क्या बोला था कि भैया एग्जाम डेट उसी टाइम बता दिया था कि आपका एग्जाम है। अब बीच में अलग अलग चैनल पर आप वीडियो देख रहे हैं, उसमें कंफ्यूजन हो रहा है कि भैया पहले फिजिकल नोटिस निकला है, सारा फेक है, अभी कुछ नहीं निकला है। पहले आपका एग्जाम ही है। एग्जाम जो होगा ना दोस्तों, मैं बता दूं, एक से लेकर दोस्तों तेरह जुलाई के बीच चलने वाला है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कितना समय बचा है आपके पास, एक महीने भी समय नहीं है। तो पहले भैया आपका पेपर ही होने वाला है, ठीक है। और फिजिकल कब होगा, मिनिमम दोस्तों जब एग्जाम तेरह जुलाई को खत्म होगा ना, तो आपको दो महीने का मिनिमम समय मिलेगा, यानी सितंबर तक दोस्तों आपको कैसे भी करके सितंबर लास्ट तक आपका स्टार्ट होगा, उससे पहले होने वाला नहीं है, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए प्रीवियस ईयर 2017 का इसका कटअप जो जाता है स्टेट वाइज जाता है। हम ड्राइवर का बताएंगे क्योंकि ड्राइवर में अच्छा खासा वैकेंसी था, बार्बर का बताएंगे, बिगुलर में सबसे ज़्यादा भरे जाने में से एक पोस्ट है, कुक और वाटर के लिए तो सबसे ज़्यादा बच्चे इसमें अप्लाई किए तो उसका भी कटअप बता देंगे। सफाई कर्मचारी सेकंड मोस्ट सबसे ज़्यादा फॉर्म अप्लाई हुआ तो इसका भी कटअप बताएंगे, पिछला कटअप, ताकि आप उतना नंबर लाओ, प्रैक्टिस सेट कर रहे हो तो उतना नंबर आपका आ रहा है कि नहीं, सारा कुछ आपको बताएंगे, ठीक है। पहले आपको रिटर्न का सिलेबस पता है ना, सौ क्वेश्चन सौ नंबर का, दो घंटे का समय, one by four negative, GK GS से पच्चीस, रीजनिंग से पच्चीस, मैथ से पच्चीस, Hindi या English ऑप्शनल होता है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों में से कोई एक में एग्जाम देना है, ठीक है। तो पच्चीस क्वेश्चन। अब एक बोनस का चीज़ बताता हूँ एग्जाम, क्योंकि दोस्तों आपका यहाँ पर देखोगे ना, पहले Hindi और English कौन सा लैंग्वेज एग्जाम देना है, तो पहले दोनों वाला देख लीजिएगा प्रश्न, ठीक है, तो ताकि आपको आइडिया लगेगा भैया कौन सा आसान है। हालांकि Hindi बहुत आसान होता है, तो हम मेरा अगर सजेशन मानो तो Hindi ही आप लगा सकते हो, नहीं तो आपकी मर्जी है, English मीडियम से पढ़े हैं तो English भी लगा सकते हो, ठीक है। बात समझ गए। तो ये सिलेबस रहने वाला है।
सिलेबस दोस्तों आप लोगों ने देख लिया और एग्जाम में मात्र कुछ ही दिनों का समय बचा हुआ है और अंतिम दिन होता है दोस्तों प्रैक्टिस सेट लगाने का, मॉक टेस्ट लगाने का। इसके लिए बेस्ट बुक अक्सर आप लोग पूछते हो, तो देखो मैं बेस्ट बुक आपको बता रहा हूँ। ये बुक आता है दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन का, न्यूनतम पैटर्न और सिलेबस पर आधारित दोस्तों तमाम पोस्ट इसमें आ जाएगा, जितने भी प्रकार के इसमें पोस्ट आए थे सभी के लिए दोस्तों ये बुक होने वाला है, ठीक है। इस बुक में आपको बीस प्रैक्टिस सेट मिलेगा, व्याख्या के साथ इसका आंसर भी दोस्तों दिया गया है। साथ में दोस्तों चौबीस सौ पचास बहुविकल्पीय प्रश्न मिलने वाला है।
ये दोस्तों प्रैक्टिस सेट आप लोगों ने देख लिया। तैयारी को अगर और मजबूत करना चाहते हो ना तो चक्षु पब्लिकेशन का दोस्तों सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए स्टडी गाइड भी आता है, ठीक है। दोनों का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहां से ऑनलाइन खरीद सकते हैं या नदी के दुकान से भी ले सकते हो।
तो भाई एग्जाम आपका यही जो डेट है ध्यान रखिएगा। अब कट ऑफ देखिए, कुछ चीज यहाँ पे जो कट ऑफ है ना दोस्तों, सबसे पहले हम ड्राइवर का बता रहे हैं जनरल का, ये दोस्तों 71 गया था आपका। ये कट ऑफ कहाँ गया आप, क्योंकि आपका मन में सवाल आएगा सर कट ऑफ तो स्टेट वाइज जाता है, तो स्टेट वाइज सभी राज्यों को बता दो। देखो इतना बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा और बोर्ड पर जगह भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो देखो ध्यान ध्यान समझिएगा, अगर आप ये कट ऑफ जो मैं बता रहा हूँ दोस्तों, ठीक है, ध्यान से समझिए, ये यूपी का बता रहा हूँ। यूपी का इसलिए बताता हूँ ना, अगर यूपी का बता दिया जितना भी Hindi बोलने वाला राज्य है ज़्यादातर कवर हो जाता है। तो ये आप समझिएगा, अगर आप यूपी के हैं तो यूपी का तो बता ही रहा हूँ, इसके अलावा आप बिहार के रहने वाले हैं, बिहार का भी इसमें कवर हो जाएगा, क्योंकि यूपी, बिहार, हरियाणा, राजस्थान, इन सब राज्यों का, इसके अलावा दोस्तों उत्तराखंड भी जोड़ लो, हिमाचल प्रदेश भी जोड़ लो, ठीक है, इन सब राज्यों का दोस्तों कट ऑफ लगभग लगभग यूपी के बराबर ही जाता है, दो चार नंबर इधर उधर हो सकता है, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा क्योंकि इन्हीं राज्यों में सबसे ज़्यादा कंपटीशन होता है, बिहार, यूपी, हरियाणा, राजस्थान, ये तो चार राज्य फेमस हैं कंपटीशन के मामले में। उसके बाद दोस्तों अगर आप झारखंड के हैं तो थोड़ा सा कम जाएगा, पाँच छः नंबर कम होता है। झारखंड के बाद एमपी है, जितने भी Hindi बोलने वाले राज्य का चर्चा कर रहा हूँ, दिल्ली हो गया, ठीक है, इसके अलावा दोस्तों एमपी तो मैंने बता दिया। तो ये सब राज्यों का उसके बाद जो कट ऑफ जाता है ना, आपको आएंगे हम बताएंगे, पहले इस राज्यों के लिए आप पहले बता देते हैं, पहले यूपी से आपको आइडिया लगेगा कितना पर सिलेक्शन हुआ था। ड्राइवर का इकहत्तर था, जनरल का, ओबीसी का सत्तर पर आपका हुआ था, 2017 का बता रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा। एससी का आपका 52 पर, कितना पर, बावन पर, और एसटी का अगर बात करें तो सेमी दोस्तों 52 पर। क्लियर है। ये 2017 में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी नहीं बना था, अगर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी होता भी तो ओबीसी के आसपास ही जाता, ठीक है। अब देखो बार्बर की ये बता रहा हूँ, मात्र 52 पर दोस्तों हुआ था, ठीक है, 54 पर ओबीसी का, एससी की बात करें तो 43 पर, और एसटी में क्योंकि दोस्तों बच्चे जनरल में क्वालिफाई हो गए थे तो इसलिए एसटी का नहीं है, ठीक है। अब बिगुलर, आप लोग कमेंट में बताना किस पोस्ट के लिए आप फॉर्म अप्लाई किए हो। बिगुलर का दोस्तों मात्र छप्पन, ठीक है, जनरल का, ओबीसी का मात्र 53, ठीक है, और 46 आपका एससी का, और एसटी का जैसे मैंने बताया, क्योंकि हो सकता है एसटी का सीट ना हो, नहीं तो एसटी जनरल से क्वालिफाई भी कर जाते हैं क्योंकि कटअप कम जाता है, ठीक है। अब कुक और वाटर कैरियर का दोनों का एक ही में, क्योंकि एक ही, एक ही में वैकेंसी था, सबसे ज़्यादा इसी में फॉर्म गिरा है, ठीक है। कुक और वाटर कैरियर का दोस्तों आपका पचास पर मात्र। ऐसा इसलिए हुआ था ना, पहले पहले फिजिकल होता था, फिजिकल में मान के चलो दोस्तों सौ बच्चों को बुलाया, फिजिकल में मान के चलो साठ ही बच्चे पास हुए। उसके बाद दोस्तों ट्रेड टेस्ट, उसमें भी बच्चे फेल हो जाते थे, इसलिए कटअप कम जाता था। अब की बार ऐसा क्या होगा, नहीं होने वाला, क्योंकि पहले आपका क्या है ना, यहाँ पर देखो, पहले आपका रिटर्न एग्जाम है, यानी दोस्तों जो रिटर्न पर आपका फाइनल मेरिट जाएगा ना उतना ज़्यादा नहीं होने वाला, ये ध्यान रखिएगा, इससे आपका आइडिया लगना चाहिए। कुक और वाटर कैरियर का दोस्तों ध्यान समझिएगा, ये आपका ओबीसी का 47, ठीक है, और 40 मात्र हुआ था दोस्तों एससी का, क्लियर। सफाई कर्मचारी का देखो 70 चला गया था, ऐसा क्यों? कुक में दोस्तों बहुत ज़्यादा बच्चे फेल होते हैं। कुक में सवाल क्या पूछा जाता है भैया, रोटी आपको गोल बेलने के लिए आता है कि नहीं, गूंदने आता आटा है कि नहीं, चॉपिंग करने के लिए दे देगा, बोल देगा ये प्याज है, प्याज को बोल देगा सब्जी का प्याज अलग कटता है, सलाद का प्याज अलग कट काटने का तरीका होता है, तो इसी में बच्चे फेल हो जाते हैं। अब सफाई में किसको झाड़ू लगाने का कोई तरीका होता है, झाड़ू तो कोई भी लगा देगा, सफाई कोई भी कर देगा, इसलिए सफाई कर्मचारी का बहुत ज़्यादा बच्चे पास हो जाते हैं, तो इसलिए कट ऑफ ज़्यादा जाता है। और जिस ट्रेड में बच्चे कम फेल होते हैं, ठीक है, देखो जैसे दोस्तों कम फेल होते हैं सफाई कर्मचारी में, ड्राइवर में ऑलरेडी जिनका ड्राइविंग टेस्ट है सीख के जाते हैं, इसलिए बच्चे यहाँ ज़्यादा पास हो जाते हैं, इसलिए कट ऑफ ज़्यादा चला जाता है। कुक में, बिगुलर में, बार्बर में बच्चे का भैया ट्रेड टेस्ट होता है, बच्चे ज़्यादा फेल होते हैं, यानी ज़्यादा बच्चे फेल यानी कम बच्चे पास होंगे, तो जाहिर सी बात है कट ऑफ आपका कम रहेगा कंपटीशन और कट ऑफ कम जाएगा, इसीलिए अंतर होता है दोस्तों, ठीक है। सड़सठ गया था ओबीसी का और इकसठ गया था आपका एससी का। ये दोस्तों यूपी का है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, यूपी का हमने बताया। अगर यूपी का हमने बता दिया ना तो आपका बिहार, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड, हरियाणा, इन सब राज्यों से है, ठीक है, तो आपका झारखंड भी इसमें इंक्लूड कर लो, ठीक है। तो इन इतना आसपास आपको कोशिश करना है ना, कम से कम देख रहे हो ना, अब एग्जाम में रिजल्ट लाना है तो भैया नंबर कम से कम कोई भी ट्रेड है, कम से कम कोई भी है, तो आपका मैं एक टारगेट देता हूँ सेवेंटी प्लस ही आप लाइएगा कम से कम। हालांकि एग्जाम के अभी बताएंगे तो आप लोग होता है ना कि भाई अभी कैसे, भैया पेपर का लेवल में भी डिपेंड करता है कि कैसे पेपर में प्रश्न पूछे जा रहे हैं, आसान है कि हार्ड है, तो वो तो अलग चीज़ है। लेकिन पिछला वर्ष आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिलेगा, पिछला साल प्रैक्टिस सेट करते होंगे तो इसलिए हमने आपको बता दिया। बाकी सारा अपडेट जैसे एग्जाम होगा ना तो हम आपको बताएंगे ही कैसा पेपर पूछा जा रहा है, एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ सर्वे कर लेंगे, उसके बाद आपको कट ऑफ भी बता लेंगे, बता देंगे कितना बच्चे एग्जाम में करके आ रहे हैं। तैयारी पुरजोर तरीके से रखिएगा, ये सब कट ऑफ रहने वाला है। अब वेस्ट बंगाल का आप हैं, ठीक है, वेस्ट बंगाल। इसके अलावा दोस्तों गुजरात का कट ऑफ थोड़ा बहुत कम रहता है, इसके अलावा गुजरात के अलावा महाराष्ट्र का कम रहता है दोस्तों, ठीक है, तीन सौ राज्यों का थोड़ा बहुत कम होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें ना तो उड़ीसा का कट ऑफ भी थोड़ा बहुत कम ही रहेगा। तो ये सब दोस्तों आपको बोल सकते हो ना, ये सब मिडिल स्टेट, मतलब हाई सबसे ज़्यादा इधर गया, उसके ये बीच में। बाकी दोस्तों आप नॉर्थ ईस्ट को हो, साउथ से हो, तो आपका सबसे लो कट ऑफ रहता है इधर का, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। स्टेट वाइज कट ऑफ रहता है, जहाँ ज़्यादा कंपटीशन वहाँ ज़्यादा कट ऑफ, ठीक है। चलो तो ये आपको मैंने बता दिया। कोई सवाल पूछना हो तो Comment के माध्यम से पूछ लीजिएगा, चैनल जरूर Subscribe करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।